नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे कि लहसुन की फसल होती है, उसमें जब हमारे लहसुन में खरपतवार उगना एक आम समस्या है, उसमें चाहे वो चौड़े पत्ती का हो या सकरी पत्ती का, दोनों प्रकार के खरपतवार देखने को मिलते हैं। अगर इसको समय रहते कंट्रोल नहीं भी करते हैं तो हमारी लहसुन में जो भी खाद उर्वरक डालते हैं वो साथ साथ में लहसुन में तो जितना जाता है उससे ज़्यादा वो खरपतवार ही ले लेते हैं। यदि आप हमारा ये वीडियो पूरा देखते हो तो आप पूरी तरह से संतुष्ट हो सकते हो कि लहसुन की फसल में खरपतवार को किस प्रकार से कंट्रोल करना है, कौन सी दवाई का प्रयोग करना है और दवाई की मात्रा क्या लेनी है, सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी आपको। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो लहसुन में आप तीन प्रकार से खरपतवार को कंट्रोल कर सकते हो। एक पहला तरीका है, जब लहसुन की बुआई करते हो उस समय अभी आप खरपतवार को कंट्रोल कर सकते हो। तो बुआई के समय किस प्रकार से खरपतवार को कंट्रोल करना है, कौन सी दवाई लेनी है, वो सारी जानकारी आपको एक वीडियो में दी गई है। वो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो पहले इस वीडियो को पूरा देखिएगा और उसके बाद आप देख सकते हो अगर लहसुन की बुआई नहीं की है। अगर आपकी लहसुन में दो से चार पत्ती का खरपतवार हो चुका है, लहसुन बड़ी हो चुकी है, तो उसमें कौन सी दवाई का प्रयोग करना है। तो अब आपके पास ऑप्शन दो ही बचते हैं, एक तो आप निंदाई गुड़ाई के द्वारा खरपतवार को कंट्रोल करवाओ या फिर आपको खरपतवार नाशक का प्रयोग करना है। तो अब खरपतवार नाशक की बात करें तो आपके खेत में चौड़ी और सकरी पत्ती के दोनों प्रकार के खरपतवार होते हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको ज़्यादा कंफ्यूज करने की कोशिश नहीं करूँगा और सिर्फ एक ही दवाई बताऊंगा जिससे कि चौड़ी और सकरी पत्ती के खरपतवार कंट्रोल हो जाएंगे, अलग-अलग लेने की झंझट भी नहीं रहेगी। तो पहले बात कर लेते हैं कि वो दवाई चौड़ी और सकरी पत्ती में भी किन किन खरपतवारों को कंट्रोल करेगी। तो सकरी पत्ती में जैसे कि सावा, मकड़ा घास, चिनाईरी, सुनहरी घास, तुकरी, कुरी और चौड़ी पत्ती में जैसे कि बथुआ, कंजरू, जंगली घास, सोयाबीन और आदि खरपतवारों को कंट्रोल करने का कार्य करेगी ये दवा। अब दवाई का नाम जान लेते हैं और उसके बाद जानेंगे कि उसका डोज क्या है और कितने पैसों में ये मिल जाती है। तो आपको अब खरपतवार को कंट्रोल करने के लिए डेकल दवाई का प्रयोग करना है, अडामा कंपनी की। इसमें टेक्निकल आपको प्रोपाक्यूजाफो पाँच प्रतिशत प्लस ऑक्सीफ्लोरोपेन बारह प्रतिशत डब्ल्यू डब्ल्यू ई सी फॉर्मुलेशन में मिल जाती है, जो कि चौड़ी और सकरी पत्ती के खरपतवार को कंट्रोल करने का कार्य करती है। इसका एक ही में कॉम्बिनेशन बन जाता है जिससे कि अलग-अलग लेने की झंझट भी नहीं रहती और इसीलिए इस दवाई को पॉपुलर बनाने का कारण ही यही है। अब बात कर लेते हैं कि इसका डोज क्या रखना है। उससे पहले बात करें कि आपको इस दवाई का प्रयोग अपने खेत में नमी हो लहसुन की फसल में तभी इस दवाई का प्रयोग करना है। डेकल का डोज के बारे में बात करें तो प्रति एकड़ आपको 300 एम एल का प्रयोग करना है लहसुन की फसल में, 300 से 350 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। और अब इस दवाई की प्राइस के बारे में बात करें तो इसका प्राइस आपको 100 एम एल का पैक तीन सौ रुपये के लगभग में मिल जाता है, दो सौ अस्सी तीन सौ रुपये के लगभग में।
इसका थोड़ा बहुत लहसुन के ऊपर भी नेगेटिव इफेक्ट तो देखने को मिलता है, लेकिन लहसुन रिकवर हो जाती है। इस इस बात का अवश्य ध्यान रखें कि आपकी लहसुन की फसल 20 से 25 दिन की हो जाए, उसके बाद ही इस दवाई का प्रयोग करें, जिससे कि ज़्यादा असर देखने को नहीं मिले लहसुन की फसल में। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, इसलिए आपका महत्वपूर्ण समय देने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले लेटेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।